हाव रूफिक्स सैमसंग गलक्सी एसिक्स सेलूलर नेट्रोक नॉट एवलेवल प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सुआगर अब सभी का तिकिराज यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है सेलूलर नेट्रोक नॉ एवलेवल नहीं है आपको नेट्रोक नहीं मिल पा रहा है तो कैसे आपको फिक्स करना होगा आज के इस वीडियो पर मैं आपको कॉम्प्लीट सॉलुशन बताने वाला हूँ जिसके ट्रू आप अपने सेलूलर नेट्रोक नॉट एवलेवल प्रॉब्लम को डेफिनिट्लि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकून को क्लिक करें अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किसे भी प्रॉब्लिम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्व सिम कार्ड को जेक कर दीजिए यानिकी सिम कार्ड को मोबाइल से बाहर पर निकालना है मोबाइल को रिश्टार्ट करना है उसके बाद सिम कार्ड को अंदर पर भर देना है इंसर्ट करना है ठीक है और चेक करके देखें आपका प्रॉब्लिम सॉल्फ हुआ है या नहीं हु आपका network आ चुका होगा चेक कर ले ठीक है अगर solve हो जाते है problem ठीक है अगर आपको अभी भी problem आ रहा है तो connections पे जाए mobile network को open करें और दोस्तो network mode को switch करके देखें ठीक है 4G, 3G, 2G के बीच में या फिर आप network operator में जाके network को manually या फिर automatically इस बटन को on off करके use कर सकते हैं अगर आप इसको off करते हैं तो manual network आपको डिख जाएगा आपके area में कौन सा network available है जियो का या फिर एर्टल का वो आप उसको use कर सकते हैं अगर आपका एर्टल से में तो एर्टल ने टोक ही use करें उसमें register कीजिए अगर जियो है तो जियो में register कीजिए जियो सी में एर्टल पर रिजिटर नहीं हो सकते एर्टल सी में जियो पर रिजिटर नहीं हो सकते ठीक है तो यह चीज़ आपको ध्यान पर रखना है और यहाँ पे आपका network setting एक बार reset जरू करना उसके लिए general management पर जाए रिसेट पर क्लिक कीजिए और reset network setting पर जाके reset setting पर डबाके mobile password भर देना है और network setting को reset करना है ठीक है तो इस तरहीं से दोस्तों आपका cellular network not available problem fix हो जाएगा ठीक है तो इस तरहीं से आपको fix करना है by any chance अगर आपको अभी भी problem आते हैं तो wifi के मदद से software को update करके देखें अगर mobile के related कोई भी problem है तो वह software update करने के बाद fix हो जाएगा अगर आपके SIM पर ही problem है तो आप customer care को contact करके बात कर सकते हैं आपके SIM से नहीं कर पा रहा है दूसरे SIM से कर दीजिए क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होता है SIM deactivate हो जाते हैं ठीक है कई बार SIM deactivate हो जाते हैं उसके वज़े से cellular network नहीं आ पाते हैं तो आप अगर एटल सीम यूज़ कर रहा है 198121 कॉल कर सकते हैं अगर जियो है वाइन डावल सेवन अगर दूसरा कोई है तो आप 198 पर कर सकते हैं या फिर आप गूगल पर जाकी वी चेक आउट कर सकते हैं और यह दोस्तों एक चीज़ दियान रखें आपके एटल सीम पर प्रॉब्लम आ रहा है तो एटल सीम दूसरे लेकि आपको कॉल करना है जीओ सीम पर प्रॉब्लम आ रहा है तो दूसरों कर जीओ सिंब ठीक है घर वाले का फ्रेंज से आप क्या मेरे इस नंबर पर प्रॉब्लम में क्या हुआ है वह आपको कॉंप्लिटब्स बता देगा ठीक है लेकिन आप से वह कुछ जानकरी पूछेगा confirmation के लिए तो उसके बाद ही आपको पता चलेगा कि actual में प्रॉब्लम किया हुआ है ठीक है जितने भी solution था यहाँ पे जितने भी solution था मैंने यहाँ पर आपको दे रही है simply आप उसको follow कर सकते solve कर सकते अपना problem अमिद करते वीडियो आपको यह पसने आओगा तेंक्स रो आचिंग करते वीडियो आपको यह पसने आओगा तेंक्स रो आचिंग